हेलो फ्रेंड मैं हूँ आपको दोस्त पंकश कुमार और आपका स्वागत है एक बहुत ही मजदा टूडल में आज हम जो इफेक्ट दिखने वाले हैं और बहुत ही कॉमन इफेक्ट है जो साधी के फोटो में यूज किया राता है इस्टूडियो वाले इफेक्ट को दिखा के फोटो को बहतर बनाते हैं तो आज हम यह देखेंगे कि एफेक्ट क्रेट करते हैं Effect बनाने का दो तरीका है पहला यह एक फोटो को blackmark करके उसके जो जो कपड़े पहने है उस करेक्टर ने उस करेक्टर के कपड़ों को color छोड़के बागी बौरी और बागी हर चीज ब्लाक माइड कर देते है और दूसरा तरीका जो है वो यह है Qui करेक्टर ने जो जुलेरी पहने है उसे कलर छोड़के बाकी सबको ब्लैकन करते हैं यह इफेक्ट बहुत ही कॉमन है जो आपको बहुत जाए देखने मिल लाएगा यह उसका एक एक इसामपल है यहां आप देखे कि जो करेक्टर का हर चीज ब्लैकन वाइट है सिवाए उनके ये गहने की छोड़के और उसका अच्छा गजामपल यह है यहां पे जो टेक्निग है जोग जोग चीज Lal है उनके बाडी में जो पहना गया है जो चीज लाल पहना गया है उस चीज को कर चोड़ चोड़के बाकी हर चीजको यहां ग्रेस क्ल्प में अरग देते यह और एक यहां किया यह गया है इन यह पहना है उसका जो color है वो थोड़ डिसरेज़ट है और इनका body का जो color है वो बहुत डिसरेज़़ट है इससे क्या है दोन में contrast आरहा है बहुत सुन्दा यह करने में थोरी सी परिसानी होगी पर वक्त लगेगा पर उतना मुस्किल नहीं करने में आप इसे बहुत आसानी से कर सकते हैं अगर आपने इसके पहले बार टुटेल ने देखा तो मैं एडवाइस करूंगा कि आप उसे देखें तो आपको एक concept जो है वो clear हो जाएगा और यह concept कहां से आया है मैंने उस टूटेल के beginning में यह discuss किया था कि यह effect आया कहां से है इसका history क्या है अगर आपको इंट्रेस्टे जाने में तो आप वहाँ यह चेक कर सकते हैं तो चलिए आज का हम टूटेल सुरू करते हैं तो यह हमारा image है आप देखें इसका input यह था और हमा एक shortcut होता है Ctrl-Shift-U इससे आप image को grace screen कर बढ़ कर सकते हैं पर यहाँ पर यहाँ पर वह नहीं करना है जैसे यहाँ पर जो effect adjustment research rate यह effect हमें यूज नहीं करना है हम यहाँ पर दूसरा effect यूज करेंगे वह effect आपको मिल जागा इस corner में यहाँ पर click करेंगे तो यहाँ से एक tools का option खुलेगा यहाँ पर आपको select करना है gradient map जो second last option यहाँ पर आप देखे इससे आप select करेंगे मैंसे select किया select करने के बाद आप इस portion पर click करेंगे तो आपका यह खुल जाएगा normal gradient editor इसमें से आप पहला चूज करेंगे और ok प्रेस करेंगे यह करने के बाद आपका image कुछ ऐसा दिखेगा पर आगर आप डिसेट करते है control cpu जिसका shortcut है तो आपका image ऐसा नहीं देखता वो बहुत फेड हो जाता है और वो मुझे उतना पसंद नहीं है अगर आप करना चाहे तो कर सकते हैं यह होने के बाद अब सबसे पहला में काम है selection आने का तो यहां पर आप देखे यहां पर अलग अलग पार्ट से जिसे हमको color छोड़ना है जैसे कि इनका dress इनका jewelry और यहां पर जो design है इसे क्या कहते हैं आप की उपर छोड़ता हूं वह आपके creativity की उपर करता है कि आप किस इसको color करना चाहते है और किस इसको color करना नहीं चाहते है तो सबसे पहले मैं pen tool लेके इस area का इस पार्ट का इस तरव का पार्ट का एक selection मनाओंगा क्योंकि यहां पर मुझे मुझे लगता है कि मुझे selection म काम करने में easy होगी तो मैं यहां के लिए एक selection मनाता हूं इसके लिए मैं advise दूँगा कि जब आप selection मना रहे हो तो यहां पे आप इसका address कहां तक गया है इस portion तक इसका address है जो मैं ऐसे कने से नहीं दिख रहा है तो मैं इसे off करके एक normal सा selection मनाता हूं pen tool से अगर आपको pen tool advance वहाँ पे आप pen tool का use पूरी तरह जान सकते है यह pen tool जो है वह बहुत कमाल का tool है और यह Photoshop का बहुत ही important डूल है अगर आप इसे सीख जाएंगे तो बहुत अच्छे चीज बना सकते हैं तो सबसे पहले मैं इसे इसका section बनाता हूं अभी मैं यह selection tutorial के बना रहा हूं इसलिए तो हमें rough बनाओंगा पर आप जब बनाएं तो इसे बिल्कुल perfect बनाएं ताकि आपका image बहुत अच्छा दिखे यह effect आप बहुत जगा यूज़ कर सकते हैं जैसे आपका sister का photo हो साधी का photo हो उसे लेके आप इस इसे एड करके उसे पीडियार कराके अपने घर में लाना सकते हैं तो बहुत सुंदर दिखता है यह बहुत लोग ने ट्राइ किया है जो मेरे दोस्त ही है और effect वाकरी देखने लाइक होता है तो मैं यह selection बनाना हूं कुछ-कुछ areas में आपको थोड़ा confusion होगा क्या किया जा क्योंकि हर बार हर चीड नहीं होता है और बात मैं इसे चेंज कर सकता है ऐसा नहीं कि एक बार कर दिया फिर कुछ नहीं हो सकता बहुत हथा रेट किया जा सकता है इसलिए मैं पैंट्रूर्ड यूज करता हूं तो आप देखे कि मेरा basic selection complete हो गया है यह selection बहुत अच्छा नह करने के बाद section complete होने के बाद हम प्रेस करेंगे control enter बेंट्र यूज करने के बाद path को selection में convert करने के लिए हमें यूज करना पड़ता है control enter control enter प्रेस किया तो देखें यहां पर selection बन गया है अब हम यहां पर तुरह feather देंगे feather आपको मिल जाएगा select modify feather इस feather को हम देंगे दो के आसपास दो काफी रहेगा ओके अब इसके बाद मैं इसे on करता हूँ on करने के बाद यह जो portion है जहां white हो गया है इसे हम mask करते हैं मैं यहां click करूँगा click करने के बाद अब जो selection है उसमें fill करूँगा black से तो वो तो बहुत simple है alt backspace दाओँगा क्योंकि यहां black है देख देखते होता है कि नहीं alt backspace तो आप देखे हमारा जो selection था वो अपने color पर आ गया है यह काम किसरा से कर रहा है mask किसे काम करता है अगर मैं mask का basic concept कभी बनाऊंगा future में तो दिखाऊंगा कि mask किसे काम करता है तो यहां मैंना यह तयार हो गया अब मुझे यहां कुछ खराब ल इसका check कर लूँगा hardness of weather, hardness रखता हूँ 50 के असपास और size वह आपके content रहेगा, यहां पर मैं इसके उपर paint करना हूँ मुझे white paint करना होगा, क्योंकि black paint करने से यह color वापस आ गया, मतलब यह color वापस आ गया, तो इसके उपर white paint करेंगे तो फिर से वह black and white हो जाएगा, तो आ यही बहुत ही special feature है, mask का, mask बहुत काम आता है, मैं जरूर सिखाओंगा आपको कि mask होता है, कैसे काम करते है mask से, तो यह अब ठीक है, अब मुझे better लग रहा है, पर आपको और कुछ अलग लगता है, तो आप अभी भी कुछ try कर सकते है, इसकी बाद अब मैं brush tool को ही use करूँ बाकी जगा को color में वापस लाने के लिए, मुझे बस इस mask को select करके, हर जगा black paint करना है, जहां मुझे color चाहिए, और white paint करे देंगा, अगर मुझे से कोई कलती होगा, तो मैं इसे पटा पट, यहां पर black paint करूँगा, black लेता हूँ, brush को बढ़ा कर लेता हूँ, देखे कितना सिंपल है यह, यह technique मुझे बहुत पसंद है, अब इस बार एक बार यह technique करने लगेंगे, तो आपको और कोई technique करने का मन नहीं करेगा, ऐसे एक सी करने का हर बहुत तरीका होता है, पर यह तरीका बहुत best में से एक है, इसे थोड़ टाइम लेक करेंगे, तो आपका effect बहुत सुन देरा आएगा, तो हमने यहां तक कर लिया, अब मैं और आगे करूंगा, देखिए, यहां छुड़ गया है, मैं यहां कर लेता हूँ, आपको थोड़े सबर से काम करना होगा इन देखिए, इसको कर किया है, पर इसके में डिटेल नहीं है, जैसे यहां पर देखिए, इस तरह तो अजीद दिख रहा है तो मैं काम करूँगा अब मैं वाइट लूँगा और ब्रस को बहुत चोटा कर लूँगा और देखिए यहां पर मैं डेटिर कैसे लाओंगा मैं जो एक्स्ट्रा हो गया है उसे डीट कर दूँगा इस तरह से आप काम को और बैतर बना सकते हैं तो मैंने आपको दो टेक्र दिखाए ऐसे करने का आपको जो पचंद ऊकर तो इस तरह से हम काम कर सकते हैं अब मेरा सिर्फ यह बागी रहा मुझे यहां लेना होगा ब्लैक इसे बस एक ट्लिक करूंगा तो यह वह ऐसा हो जाएगा बहुत सुन्दर दिखता है हमारे जो बेसिक था हो अगर आप चाहते हैं और कुछ करना जैसे आइस तो भी कर सकते हैं बहुत सिंपल है बसे क्लिक करना है आपको ऐसे इस तरह से तो यह कलर में आ जाएगा और जरूगी नहीं अच्छा दिखे यह खराब दिखे और डिपेंड करता है पर यह आप करना हो जाए आने क्लिए वाइट लेकर मैं इसे इसे प्रेंट कर रहता हूं आइस को बिरा देता हूं तो दोस्तों यही थामार पूटल आइसका आई होब करके पसंद आया होगा आप शे ट्राइग करें मेरे फेस्बूक के पेज में अप्लोड करें मैं उसे देखूंगा कमेंट करूंगा नेक्स्ट टूटल साथ फिर मुलाकत होगी तब तक लिए गुडबाई केप लेर्निंग कीप वाचिंग